पब्लिक टीवी आपकी आवाद प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी अगले साल यानी दो हजार पक्चिस में 17 सितंबर को 75 साल के हो जाएंगे जिसके बाद नरेंद्रमोदी को अपने ही बनाए इंडियम के अनुसार रिटायर होना पड़ेगा लेकिन फिलहाल भाजपा की ओर से ऐसा संकेत बिलकुल भी नजर नहीं आ रहा क्योंकि नरेंद्रमोदी वारानसी से अपना नामांगकर दाखिल करा चुके हैं और 4 जून को जनताये भी तैकर देगी कि वो जीतेंगे या नहीं लेकिन प्रशान किशोर ने हाल ही में दिये एक इंटर्व्य में कहा है कि भाजपा में ये नियम है कि जो 25 साल का हो जाता है उसे रिटायर होना पड़ता है प्रशान किशोर ने नरेंद्रमोधी पर बोलते हुए कहा कि नरेंद्रमोधी को भाजपा में कोई भी रिटायर होने के लिए नहीं बोल सकता जब तक वो चाहे तब तक प्रधारवंत्री वो बने रह सकते हैं अब ऐसे में भाजपा में बने नियम को बरकरार रखना होगा तो नरेन रमोधी को रिटार हो नहीं पड़ेगा